पूर्ण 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 कुई जिन्दगी उसे नजर आजाती है अंत का मतलब होता है सब खत्म गेम ओवर लेगन इस कहानी में अंत से एक नई शुरुवात होती है किसी की मौन्त किसी को एक नई जिन्दगी कैसे दे सकती है ये आपको पता चलेगा बाबू कीर्दी I'll love अरे निकम्मे सो रहा है या जाग रहा है एक्जैम तेरी होती है और जागना हमें पढ़ता है जब से तु पैदा हुआ है तब से हम जागी रहे है अरे बाबू पढ़ रहा है या खर्राजे मार रहा है बढ़ रहा हूं पापा या, स्टूडेंट हो तो तेरे जैसा सोच रहे हैं कि यह हैंडसम लड़का इतनी गालियां क्यों खा रहा है सब्टेम्बर है ना मार्च का पाप सब्टेम्बर में दो रहा हूं बेटा, तेरा पेपर टॉम औन जेरी लिखने नहीं आने वाले पढ़ाई कर ले तॉम औन जेरी के बुल्डॉग की तरा पीचा पड़े और रिमोट दो बेटा, ये जूस पीते-पीते कम से कम थोड़ी पढ़ाई कर ले ये पैर गुडनाइट बोलने से पहले सो गया अला, मैं जगा देता हूं बेटा वैसे भी तुझे पढ़ाई पैर से नहीं करनी थोड़ा दिमाग लगा ले बेटा, यद्रक वाली चाय पीले बेटा उसकी बात पढ़ना मेरा अच्छा बच्चा पीले बेटा तॉम जली को पकड़ नहीं वाला था, रिमोट दो आरे, सुन तो तब जो आटिटूट दिखाया था, उसकी सजा आप मिल रही है पूरी रात पैटकर किताबे किस रहा हूं अगर कोई लड़की सुभह चार बचे तक पढ़ाई कर रही है मतलब मार्च क महीना है अगर कोई लड़का सुभह चार बचे तक पढ़ाई कर रहा है मतलब पक्का सप्टेम्बर है अगर बेटा, पापा के पैर छुकर जाना कट्टू मार्च रुप बेटा, बपा के दर्शन कर ले सुन बेटा, पहले बपा के दर्शन कर ले, उसके बाद घर से जाना बपा सुन, बपा के सामने जूटी शान दिखाएगा मार्च में लाद पड़ी तो सेप्टेम्बर में गिरा इनसे कोई बच पाया है, जा शिरवाद ले मेरी शान चबाया हुआ पान लगता है, तो इनके आगे हाथ नहीं जोड़ूँगा अगर हाथ जोडने से मैं पास या फेल होने वाला हूं, तो मैं खुद पढ़ाई करके पास होंगा Lost and Found Property की तरह सारे Unwanted लोग यही मिल जाते है पर ऐसे में अगर लड़की दिख जाए तो दिल में घंटी बजने लगती है जिस किसी कभी कॉपी करके एक्जैम पास करने का खयाल हो वो यहां से अभी चला जाए अगर कॉपी करने वाले स्टूडन्स को पकड़ने का आपका खयाल है तो आप भी चले चाहिए यह कौन बोला? तो तुम पास होने के लिए कॉपी करोगे? इसमें गलत क्या है? चीटिंग करना गलत नहीं है आप क्लास में बुक खोल कर पढ़ा सकते हैं आप छोटी सी चिट खोल कर लिख नहीं सकते हैं चीटिंग मेरी किसमत खराब थी जो मैं ऐसे गधों का सुपरविजन करने आ गया ओ सर जी इतना भड़कते क्यों है यहां बेटे हर स्टूडेंट ने पर पेपर पंदरा सरुपए की फीज भरिये तब जाके आपको अपने पैसे मिलें घूरना बंद कीजे पेपर बांटिये नहीं दोगे दे दो ना तुम फिर से? जहां आप वहां में सप्लिमेंट लो सप्लिमेंट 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 तुम ने 35 सप्लिमेंट लिये आज पेपर बहुत अच्छा गया क्या? किसको पता एक पेश पर एक आंसर लिखा है ताकि तरस खाके मुझे एंजिनियर बना ही दे एंजिनियर तो बंद कर रहोंगा इसे एक बार कॉपी करते भे पकड़ लो फिर तीन साल के लिए सस्पेंट करवा दूँगा यह क्या है? क्या है यह? चिट करो कॉपी करो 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 सर यह तो गलत है आज एलेक्ट्रोनिक साइंस का पेपर है कंप्यूटर साइंस की चिट बना के लाया है यूसलेस फेलो सर थैंक यू आपने शुरुआत में ही बता दिया पेपर में कुछ बखवास दिखता और फिर से एक्जाम देना पड़ता सर कंप्यूटर साइंस का एक्जाम कब है ड्राइंग एक्जाम में भी तुम फेल हो गए यह उससे पूछे जिसने पेपर चेक किया था ऐसा लगता है कि मेरा आर्ट उन्हें समझ में ही आता शायद पेपर चेक करवाने वाला अपनी बेटी से शादी करवाना चाहता है मेरी सर रुकिया ना साथ में चलते हैं बार-बार एक ही एक्जाम देने में तुम्हें शर्म नहीं आती बार-बार एक ही एक्जाम सुपरवाइस करके आप बोर नहीं होते हैं इतनी बगबग करने से अच्छा थोड़ा पढ़ाई पर ध्यान कहुं नहीं देते इतना सवाल पुछने से अच्छा एक घंडा आँ क्यों नहीं बंद करते पास हो जाओंगा जान गई तो भी तुम्हें कॉपी करने नहीं दूंगा जाओ कि शूं। लिखते क्यों नहीं हो अब तक जितने पेपर दियें उनमें पास हो जाओंगा इसके लिए फिर से आपसे मिलना पड़ेगा फिर से तो बाकियों में पास हो जाओगे लो अरच आपना शुरू कराँ एक गंटे के लिए मैं अखे बद कर लूँगा सर पक्का ना हाँ पक्का इससे मेरी इमेज पर कलंक लगता है तो लगे मेरी नौकरी जाती है तो जाए पर तुम्हें दुबारा इस कॉलेज में नहीं देखना चाहता चुप करके पेपर लिखो और यहां से दफा हो जाओ सर आपके बेटे ने बेजा है मुझे काय कि आपको मुंसिपल ओफिस लेके जाओ यह आटो वाला दूद वाली जाए पीकर आ गया और मुझे अब तक काली भी नहीं मिली टिफिन तक पैक नहीं किया तुमने बीच साल हो गये नौकरी करते करते पर तुम अभी तक रूटी तुम्हारा इससे क्या लेना देना तुम बीच में चोंच क्यों मार रहे हो हमारी मिया बीवी की बात है तुम बीच में मत पड़ो अरे मेरी चाई तयार हुई हां तयार है ला रही हूं और टिफिन का क्या हुआ वो भी तयार है तो कल लाओगी क्या आफिस का टाइम हो गया है जाओ आटो में बैचे तेरी गर्दन में मोच क्यों आ रही है मतलब आफिस में आप तू मीटर डाउन कर शाम को मिलती हो के शाम को मिलूंगी बेटा मा में एंजिनियर बन गया जोक अच्छा था अपने पापा को सुना अरे मैं सच में एंजिनियर इंके एक्जाम में सच में पास हो गया यानि तुम्हारी पढ़ाई खत्म हो गई अब आगे क्या पढ़ाई खत्म करने के बाद एक ऐसा सवाल आता है जो आपके खुशियों का विसर्जन कर देता है आगे क्या तो सोच ले बेटा शाम को आराम से बात करेंगे ठीक है ना अब आटवाले भाईया मेरा बेटा इंजीनियर बन गया है क्या बात है सुरा तुम इंजीनियर बनगे अब आगे क्या करना है समझ गया या बाई बेटा एंजीनियर बन के गलती तो नहीं करती ते मान खुलने के लिए सुट्टा मारना पड़ेगा बू impacting अ Aray बेटे-बेटे याद आया, तु एंजीनियर बन शिल्पो Jimmy placeак अच्छा है तु एंजीनियर तो बन गया पर आप नेक्स क्या यहाँ पानी का वैल्प है उसे बंद करने वाला हूा इसे बंद करने और उसे पानी बंद करना मैंने नेशबेर भी नहीं लिया अरे अभी तो एंजिनियर बनाओ आगे क्या करूँ पानी का फवारा खोल खाद निकल चुकी है अब आगे क्या करना है आप ही सोच लो पीछे की प्रॉब्लम सॉल्व होगी तब आगे की सोचूँगा एंजिनियर बनते ही नेक्स नेक्स करोगे तो हटेगी न माबू पैपर अग्या हीरो पेपर के डिलिवरी इसदर कर एंजिनेरा रिजल्ट आया खेichtet गव्लण की सबकों आगे की पढ़िए हुआ है दक्काई तो लगा है खून थोड़ी ना कर दिया मैंने तपड़ी मारा था ना खून थोड़ी किया है तो इस आफट्वेर तेरी लाइफ सेट है महीने की एक लाग सालरी मिलती है बीवी आएगी तो वो भी कमाएगी शादी में तेरा खांदान देज अंदर करेगा बल्ले-बल्ले तू करेगा तो मैं के बैंट बजाओंगा पीने के लिए पैसे नहीं है, गुमाने के लिए कोई लड़की नहीं है महीने में लाख रुपया पगार मिलना मुश्किल है लड़की तो मिली जाती है गुमाने के लिए कहा हैं लड़की है, ऐसी लड़की कहा है जो बैंक बैलेंस की इंक्वाइरी ना करे अच्छे दिल वाले लड़कों को कछ्रे के डिब्मे में फैंक देते है मोटा वालेट हो तब ही प्यार मिलता है बॉस ऐसी लड़की देखता हूं तो चाटा लगाने का मन करता है अरे ऐसी लड़की कहा है जिसका दिल खूपसुरत हो उसका चाटा गाल पर बड़े तो उस दिन मैंने कीर्थी को पहली बार देखा है लाइफ के अगले साठ साल इसके साथ क्लोज अप में बिताना चाहता हूं पर साथ ही इसे वाइड आंगल में भी देखना चाहता हूं हे यू चेक्षट आधी रात को गंदे-गंदे मेसेज और कॉल करते हो तुम्हें लगा तुम ऐसी हर्कत करोगे और हम कुछ नहीं कह meteor है तुम्हें तुम्हें तुम्हहारे मापबापने कुछ सिखाया नहीं क्या संसकार नाम की कोई चीज है या नहीं किस ताइप के लड़के हो तुम दिन में गुंदा करदी करते हूं और रात में लड़की बाजी करते हूं बहुत बड़े गुंडे हो क्या तू? तुम्हें लगता है चार लड़कों की बिटाई करकर तुम हमें भी डरा लोगे? फिर उसे वाइड अंगल में जाना पड़ेगा क्या लड़की है होए है मुझसे कल्ती हुई है मुझसे है रसके अब मुझसे नहीं तुम से हुए अब मुझे हुआ तamura क्या कर leukeचे हौ रहे हो निको加फ़ गया हुए निको निक लो जु heaven in Helsinki ये वह रहे हुए थिशाके कह लेता है सभ पर हें तुम जब साही रटना थांक्स यार थांक्यू इसे तुम थांक्स यू कह रहे हो इसी की वज़े से तुमने मेरी लाइफ में एंट्री मारी है मैं भी एक चिपका दूँ क्या भाई प्ले इस ने चिपका है अब तु चिपका रहा है प्यार का यही तो जादू है गोल्फ्रेंड जिस पर भढ़के उसकी दुलाई करनी पड़ती है यह प्यार कब हुआ बताना ही बूल गया तुमने मारा और मुझे प्यार हो गया एक चांटा क्या खाया मुझसे प्यार हो गया प्यार करने के लिए अच्छी वज़े निये तुम्हें कोई और वज़े बतानी होगी तुम वज़े बताओ कि मुझे प्यार क्यू नहीं हो सकता रात को एक लड़के ने तुम्हें ऐसे वैसे मेसेज कर दिये तो तुम यहां आ गई उसे चांटा लगाने के लिए इससे पता चलता है तुम्हारा कैरेक्टर स्ट्रॉंग है कैरेक्टर तो स्ट्रॉंग है ही, साथ में फिगर भी जबादस्त है किसी लड़की पर फुल टू फ्लाट होने के लिए ये वज़य कम है, क्या है? बस प्यार हो गया गल्ती तुम्हारी नहीं, गल्ती इसकी है, इसकी वज़य से तुम को ले पड़े अच्छा? आओ तुम जानते नहीं मैं कौन हूँ मैं अपने आपको नहीं जानता, तुम्हें क्या खाक जानूगा देगो मेरी जान, तुमने मुझे चाटा मार के दिल को डिस्टरप किया है मुझे तो प्यार हो गया, तुम कब करोगी जिंदगी भर नहीं क्योंकि मेरा दिल डिस्टरप नहीं हुआ है मैं डिस्टरप कर दूँगा सबने पूछ के परेशान किया है कि आगे क्या आगे क्या आगे तुम हो दिस्टर्ब करूँगा जब तक प्यार नहीं होता बस इंतजार करो तुम मेरी बनोगी क्या रहे कल तुने सड़क पे एक लड़की को सिधे आला भी बोल डाला इतनी सुन्दर है क्या वो कभी-कभी किसी लड़की को देखकर लगता है कि यह जिसे मिलेगी उसकी बॉड़ी पर जरूर लगी बर्त माग होगा तुम एने गर जाकर चेक किया और तु जानता है मेरी बॉड़ी पर माग है हमने कभी भी लड़की से लफड़ा पुलीस का चक्कर गुंडों से टकर नहीं किये यार अब हम बाबू के जरी यह सब करेंगे बाबू की लव स्टोरी के परचे हम मंगल गरह तक चापेंगे भाई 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 में मियाना बनकर और प्लैन बता है किसी भी लड़की को पटाते वक्त हमेशा चार प्रॉब्लम्स होते हैं नमबर वान वह लड़की किसी और को चाहती है या कोई और उससे चाहता है एक मिट में आए भाई तो किसे को दाने नहीं डाल रही लेकिन कभूतर बहुत मंद रहे हैं नमबर टू जब मैं उससे प्यार करूँ तो क्या कोई मेरी दुलाई करेगा या मुझे किसी की दुलाई करनी है तुम अपने हाथ गंदे क्यों करोगे तुमारे तीन पंटर है ना तो बच्चों कभूतरों को उड़ा दो ए मेरे फूल अरे मरी बाई नमबर थ्री उसका बाप कौन है और वो क्या करता है और वो टांग तो नहीं अड़ाएगा ना बच्पन सही मेरे पापा ने मुझे पूरी फ्रीडम दी पैसे मांगने पर एट्यम कार्ट दे देते थे फ्रेंड्स के साथ मुवी देखने का प्लान बनता तो वो खुट टिकेट्स खरीद कर देते थे यह रही मुवी टिकेट्स तुम सब के लिए तैंक्स पापा मज़े करो जब कोई पिता बेटी को इतनी फ्रीडम दे तो उसका फर्स बनता है वो अपने पापा का भरोसा कभी न तोड़े इसलिए मैंने पापा से वादा किया है कि मैं उनी के पसंद के लड़के से शादी करूँगी मेरी लिए मेरे पापा उस डायरी की तरह है जो मैं हर रात लिखती हूँ कहने का मतलब ये है कि मेरे पापा मुझे उतनी अच्छी तरह जानते हैं जितना मैं खुद को नहीं जानती मौनिंग कीरती पद्दू मेरे पापा कीरती ने मुझे आपके बारे में बताया, आपके बारे में सुनकर लगा, खियाद से मैं भी आपको पापा ही कहकर बुला, नहीं बेटा, मेरी पत्नी ही मुझे पती कह सकती है, और सिर्फ मेरी बेटी ही मुझे पापा कहके बुला सकती है, इसलिए दूसरे बच्चे के बारे बाई अंकल बाई प्दू बाई वो गंदे मेसेज करने वाला लड़का तुमसे मिलने चेक शर्ट पहने के आने वाला था ना मिला तुम्हे हा मिला ना पापा उसको मैंने दिन में तारे दिखा दिये लेफ्ट राइट हो शुरा दिये उसके वो दिन में तारे दिखाने वाला, एक दिन तुम्हें दिन में तारे दिखाएगा, फिर पीटना अपना सिर, क्या कहा, मैं सीरी वाले को बोल रही हूँ, पापा, कन्फूजन में मैंने किसी और लड़की को थपड मार दिया और वो बोला, जब तक मैं उसे प्यार नहीं करती वो मुझे डिस्टरब करेगा, फ्यार करने के लिए, कोई किसी को मजबूर थोड़ी ही कर सकता है, हर बाप को यही लगता है, लेकिन एक दिन माधव की बेटी सरिता उस ड्राइवर के साथ भाग गई, इन लड़कों को लाइटली मत लेना, वरना हमारी बेटिया हमारा मू काला करके भाग जाएंगी, ऐसी बाते दूसरों के साथ डिसकस की जाती है क्या, यह तो कहानी घर-घर के स्टोरी है, तुम सीरियल को बीच में इसलिये ला रही हो, क्योंकि मुझे सीधा बात करने की हिम्मत नहीं है, दम है तो डारेक्ट बात करो ना, देखा, लड़की का अधमी है, एकदम सीधा आधमी है, प्रॉबलम ही नहीं है, प्रॉबलम फोर क्या है, प्रॉबलम फोर, वो लड़की करती क्या है, और उसे पटाने के लिए कहां फिल्डिंग करनी होगी, अब ही MBA कर रही है, उनके पास एक छोटी सी स्कूटी है, जो छोटी सी जगह में प हाह, आगे क्या करोगे? मा, पॉल पेटा, पापा मुझसे MBA क्यों करवाना चाहते है, जिद पर लड़े हैं, कहते है है फैसला हो गया तो हो गया, उसे तो क्या है ना पिता, तीके टीके, शाम को घर आओ, फिर बात करेंगे, ठीक है. पापा मा मुझसे MBA क्यों करवाना चाहती है जित पेड़ी है MBA कहा फैसला हो गया तो हो गया और तो और बोली पापा को मना लूँगी मैंने का शाम को घर आओ फिर बात करेंगे आज रात सब तैग कर लेंगे ये क्या खा रहे हैं बच्चा भूग से मर रहा है खुड ठूस र आपके लिए मैं आगे पढ़ाई करूंगा मैं MBA बनूँगा उस लड़की को फॉलो लड़की को मतलब मा की सवा को फॉलो करूंगा तुमें क्या लगा लड़की की बात कर रहा है तुम शक कर रही थी ना उस पर वैसे ही जैसे मुझ पर करती हो तेरी मा शकिल शाने से कम न good morning sir good morning everybody Excuse me sir, is it coming? Yes, coming! What are you doing here? I'm doing MBA, I won't be disturbed. Sit down. Oh, you're not afraid that if you're past, you'll be disturbed. This is fully expressed as a capital adequacy ratio of equity. What's your name? Shut up. I'm not telling you, because if you have a name, then your heart will be disturbed. My name is Keithi. Now I'm getting your hand from you, and I'm not disturbed. Understand? But I'm disturbed. Yes, I forgot to tell you. My name is Babu. Oh, hero. You're hiding in class, please. Okay. Hey. How do you know my name? Maybe I'll be a fan. Hello. I'm not giving you to me. I'm not giving you to me. And I've also told you. Sir, you're not giving me to me? You're not giving me to me? The professors always say anything. We're listening a little bit. Well, are you disturbed me with such things? No. Hello. The whole class is being disturbed. The whole class is being disturbed. The whole class is being disturbed. You're not being disturbed. Why? Why not? I'm asking you. I'm asking you. Why are you asking me? Why are you asking me? One thing, tell me. Why did you join me? I'm doing my job. You're doing my job. I'm taking my job. So, I think you're listening to the lecturer today is fashion. So, you think that our marks are fashion? You think that our marks are fashion? For the name of attendance, we're waiting for the exam. We're going to start and end. We've come to the class. So, don't tell me. Don't give me a lot of students. Some students take good marks for the professor's face. But, how many professors take good students to the top? Today, there are not good students because there are not good teachers. Teachers and students are like runners and batsmen. Runs are always the same when both are running, or not one is out. You won't give up. Let's start. Let's start. Where are you going? The next tire is going. The last tire will stay there. I don't understand. If you study, you'll understand. Then we'll listen. It's the same. Who's this city? Hey, listen. Little girl. Little girl. Little girl. Little girl. Little girl. How big are you? If you're a lot of height, we'll say something from fur. Give him a number. Stop it. Hey, Brownchecks. What's your friend's number? I won't tell you. It won't tell you. I'll take your number from Baju. Yes? यह फोन रख अब समझ गई न मैं क्या कर सकता हूँ 8790292969 ओके तुम मेंसे कोई यह नंबर मत लिखना वो मेरी वाली है पापा उस चेक शर्ट वाले ने मुझे डिस्टॉप करना शुरू कर दिया है देखा मैने तो पहले ही कहा था लेकिन मेरी सुनता कौन है तुमने परे ऐसा कब बोला था मैं तो सीरियल वाले से कह रही हूँ यह नहीं सुदरे की पापा उसी का फोन है ला मैं बात करता हूँ तुम जाओ मेरी जान क्या कर रही है वो अभी सो रही है जान सो रही है तो उसके फोन पर कौन बात कर रहा है तुम ही बताओ किर्थी को फोन दो मैं बाबू बोल रहा हूँ अच्छा और मैं किर्थी का बाप बोल रहा हूँ सर जरा अपनी बेटी को फोन देना पूछना है वो डिस्टर्ब हुई या नहीं क्या बकवास लगा रखी है शर्म आनी चाहिए इडियेट रास्कल तुमारी इतनी हिम्मद तुमारे माबाप ने तुम्हे यही संसकार दिये पापा आपका फोन है कौन है भाई अलो दिकार है तुम्हारी परवरिषपर, तुमने अपने बेटे को संस्कार भी नहीं सिखाए, खुद को बाप कहते हो, बेशरम कहीं के, पॉपर से हेलो बोलते हैं, फोन रखो, सारी सर, तु हाइट में मुझसे कम है, तो तुझे बुटकी बोलूगा ना, केर्टी, केर्टी, हुँँ, आचली तुझे एक बात बताने थी, मैं एक बढ़के से प्यार करती हूं, तो मेरी हल्प करेगी क्या, ने, मेरे पापा को ये सब बिलकुल पसंद नहीं है, मुझे मुझे मत बता तु, एक जोगरी जोगरी तो इन एक लाज किती शांत और बढ़िया लगती है ना यहां होता तो बक्क कुछ ऐसा करता कि मैं डिस्टरब हो जाती है हाई कीर्थी मैं यह बात स्पीकर पर इसलिए कह रहा हूं क्योंकि तुम्हारे सामने अपने प्यार का इजहार करने की हिम्मत नहीं है मुझ मैं कहते हैं जब लड़का लड़की से प्यार करता है तो दुनिया से लड़ सकता है पर पता नहीं क्यों मैं तुम्हाइ लब यू क मैं जी नहीं सबता I love you, Kirti I love you, Kirti अमें यहां पे लेटर पड़ा हुआ मिला है यह सब कुछ लिखा हुआ है यह क्या है कीरती, प्लीज आप आके लेटर कलेकर लीजिये अरे, तुम आ गई? मैं भी आ रहा हूँ इतनी जल्दी आ गई, मुझसे मिलने के लिए नहीं, लाई यह लेटर मुझे दो ब्लैंक पेपर? मतलब बस ऐसे ही, तुम्हें डिस्टर्ब करने के लिए इसके लिए पोरी कॉलेज में अनाउंस करने की क्या ज़रुरत थी? लड़के का प्यार यूजर नीम है सर, इस्सें प्यार-भार exemplo के मुझे टॉर्चर कर के रखा हुआ है इतना ही नए, इस्ने लेटर को भी पूरे कॉलेज में अनाउंस कर दिया सर इसे इस कॉलेज लेश से तुरण निकाल देना चाहिए प्यार करने वाले हरे को कॉलेज से निकाल देंगे तो कॉलेज में अकेली बचेगी जहां प्यार करने वाले ना हो ऐसे कॉलेज का क्या फायदा अगर ऐसा होता तो इंडिया में कोईट कॉलेजिस क्यों होते मेंस कॉलेज, में मेंस कॉलेज अलग अलग होते न वाशनन तो अच्छा देते हो, बताओ इस लड़की कोई लेटर क्यों लिखा, लेटर दिखाने बोलिया, ये क्या है, ये क्या मज़ाग है, वही तो सर, एक्जाम लिखने का टाइम ये, लव लेटर कहां लिखूँगा, ये बताओ तुम इसे डिस्टर्ब क्यों करते हो, इस होई हो एज हो देख आपने, मैटर क्लियर हो गया, थांक्यो सर, आपका टाय सॉलिड है, हलो, मेरे बुक का है, मेरे बुक का है, कीरती वाक्त बरबाद मत करो जाओ, मैंने कहाँ जाओ क्लास में जाओ, हॉँच कि चोड़ा मुझे चोड़ा क्या कमर है तो रहता है यह का नौशे बारा ना चलो मेरी जान उसे लपक के द्सूर से मसर्ड़ा असली मर्द वो है जो औरत के आसु बोझे जो उसे रुलाए वो मर्द नहीं ना मर्द है तुने उसे छेड़ा चल भूल जाए निकल जाए यहां चलो रहे चोकरे लोग तुस कूटी निकल रहे है भगा दिया ना रो मत मुझे तो तुमने बचा लिया लेकिन इनोंने कीर्टी को ज्यादा परेशान किया तेरे पैर किदर है जम्या इस जानु का जारी है जर्मारी है जर्मारी है बाबो जाने दो ना बैठ जा प्लीज बाबो रहने दो मैंने कहां बैठो जलो रहे अट्डबे चलो छोगरे लोग एक गिंगा जारे अजाने में तुने मेरी गर्ल्फरेंड को परिशान किया अगर तु अभी उसे सौरी बोलता है तो हम कॉंप्रमाइस करके पार्टी करेंगे वरना ऐसी पिटाई करूँगा कि इतनी दवाईयां भी कम पढ़ जाएंगे अब जल्दी बता दे तु आके चाहता क्या है पार्टी या पिटाई पार्टी या पिटाई पार्टी या पिटाई पार्टी या पिटाई है उधर अपनों तेरे एरिया में था इसलिए तेरा इजद रखने के लिए अपनों को छोड़ दिया लेकिन यह आपनका एरिया यज बच्छा लुग बोलता का मैं मारता स्यादा है जो अपनी जान बचाने के लिए भागता है वह रन अ होता है लेकिन जो भगा कर शिकार करता है वो जानवर शेर होता है ये बात तेरे भेज़ा में फिट हो जाएगी पहले बता पार्टी या पिटाई, पार्टी या पिटाई, पार्टी या पिटाई जणे, अच्छा हुआ बियर और दवाई दोनों साथ मिलाया है बीयर आपन के काम में आएगा और दवा ही तेरे, चल चलो हो जारे बेटो ंचलो ताड मतरे, ये मेरा स्टाईल है किसीने हाथ लगाय तो हॉस्पिटल पहुंचा दूँगा जल्दी बताओ, बार्टिया बढ़ाई, बार्टिया बढ़ाई, बार्टिया बढ़ाई नेन मैं काम्प्रमाइज कर दोबा! यएडे! सवरी, sister. काम्प्रमाइज करेगा या नहीं? मैं काम्प्रमाइज करूँगा. अमेटरता क्या? पाई, ये इतना मारे के पानी भी निमागोगा. अबर तुसे बाल पूशके बड़ा इसलिए नहीं गया था तुछ अजुन सुछ सारी सिस्टर अबर क्या कर रहा है ? अबर क्या कर रहा है something मैं कॉप्रमाइज करो क्या रहे ? तुझने क्या सोचा ? मेरी का दूआ ही कॉप्रमाइज करोगा में कॉम्प्रमाइज भाई, कॉम्प्रमाइज मैं दवाईयां लेकर आया हूँ अपनी की यूस कर रहा है ये पी-पी का दवाई है ताकि कुछ से में तुझे मार नडालो ऐसा है तो दो ले ले दो कैको ताकि तु मरना जाए भाई इतना मार खाने सकते हैं कॉम्प्रमाइज कर दूना अब या करना तो मुझे भी है लेकिन इसको गिंदी किदर आती है हम लोग टोटल दस लड़के लोग है और यह बाटली लाया ना भाई आज अब बराबर बाटली मोत रहे हो तेरी बाटली कित तेरा हो गया ना सॉरी सिस्टर तुमने जो मेरी हेल्प की उसके लिए थैंक्स लिकिन ये मत सोचना कि मैं डिस्टर्ब हो गई हूँ या तुमसे प्यार करने लगी हूँ क्योंकि ऐसा नहीं होगा बाई ये एम्बीय हो रहा है आज एक और बाबा जेल में गया क्या हुआ बेटा ये पूछो क्या नहीं हुआ हर बार इसकी वज़े से मुझे तुम्हें सीरिसली लेना पड़ता है बताओ ये भी क्या हुआ तुम्हारे कहने पर आठ परसेंट इंटरस्ट पे मैंने एजुकेशन लोन उठाया एम्बीय के फीज भरने के लिए और कॉलेज जाकर ये क्या गुल खिलाता है पता है तुम्हें बताना इसमें बताना क्या है मुझे एक लड़की पसंद है उसे बटा रहा हूँ तो इन्हें जलन होती है सेच में असके रही हो ये कोई मजाग चल रहा है जो मुमें आय बक्य जा रही हो क्या रहे तुझे ये बोलते हुए शर्म नहीं आ रही कि तु एक लड़की को पटा रहा है इसमें शर्म कैसी लड़के-लड़की को पटाएंगे नहीं नहीं करूँगा आपके लिए इंजिनियरिंग करो आपके मुताबिक शादी करो फिर बच्चे पैदा करो सब आपके लिए करूँगा तो अपने लिए क्या करूँगा आप मुझे अपनी मर्जी का कुछ करने नहीं देते कल मैं गुस्से में अपने बच्चों से यही कहूंगा कि ये करो वो करो मेरी बात सुनो मेरी जिन्दगी मेरे हिसाब से जीने दो ताकि मेरे बच्चे भी सुख से जी हैं मेरी बात तुझे चुब रही है ना लड़की का बाप जब तेरी हड़ी पसली तोड़ने के लिए आपका खून कितना पाक है लेकिन मेरे खून में यह मिलावट तुम हो कौन और कैसी मिलावट वही तो बताने आया हूं मुझे बस दो मिनट दीजिए मेरी चड़ी घेस गई उसे फुल पेंट पहनाने के चक्कर में वह सब छोड़ो तुम हो कौन और तुम्हारी चड़ी कुल पेंट से मुझे के लेना देना वही तो बताने आया हूं मुझे बस दो मिनट दीजिए आठ परसेंट इंट्रस पे एजुकेशन लून उठा के मैंने उसके एंबीए की फीज भरी आपने भी लून उठाया होगा आपकी सुन्दर सुशील संसकारी क्या मानगा है चाहते क्या हो पाइजा इस hp लड़की नहीं เหराए आगय से जब भी मेरा बेटा कॉलेज जाये उसे नहला दोला कर दंटवंधन कर आकर पावडर लगा कर इस्तरी टैट कपडों में भेजना यह मेरा बेटा है और तेरा की नहीं पता नहीं पतादिए सुन ले, MBA में पास हो या ना हो, लव लाइफ में पास होना पड़ेगा, तब जाकर मेरे कलेजे में ठंडक होगी, खर्चा हो तो मैं और लोड ले लूँगा, लेकिन अगर वो नहीं पटी तो मैं तुझे पटा दूँगा, आपको लगता है, इतनी सुन्दर लड़की हमारे बेटे से प्यार करेगी? बिल्कुल, इतिहास गवा है, खुबसूरत लड़कियां हमेशा गधों से ही प्यार करती है, यही रूल है, उस रूल के मुताबिक वो इस गधे से प्यार करेगी, बेटा, तेरा बाप तुझे आशिरवाद देता है, पैर कौन पड़ेगा? एक बार उस लड़की से तेरी शादी हो जाए, फिर मैं तेरो पैर भी पड़ूगा, प्रशाद भी चलाऊँगा, कुछ भी कर, पर उस लड़की को इस घर की बहु बना कर लेया, वो नहीं तो को जोर नहीं, मेरो प्यारा बच्चा, रोचो पिटा, माइ मदर प्रावडेस्ट, पुटकी, क्या हुआ, इतनी रात में फून क्यों किया, पापा भी गार पर है, मैं फिलहाल टेरस पर बैठा हूँ, मास थावा है, और चांद नी रात, सोचा, मूड बेटर करने के लिए, तुमसे थोड़ी बात कर लूँ, मुझे कोई बात नहीं करनी है, मुझे कॉल करना बंद करो, और जाके चुप-चाप सूजा, नीचे आकर सोगा तो तुमारे पापा बढ़केंगे नहीं, मैं तुमारे टरस पर हूँ, तुम्हारा इंतिजार कर रहा हूँ, क्या का? तुम उपर आओगी या मैं नीचे आओँ, रुक, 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 मैं हारी हूँ, मैं हारी हूँ, क्यों आयो यहाँ? पापा ने तुम्हें दो महिने में पटाने का ओर्डर दिया, इसलिए आया हूँ, आया हूँ, अपने पापा की छोड़ो, पहले मेरे पापा की बारे में सुनो, मेरे पापा ने मुझे हमीशा पूरी फ्रीडम दी है, जब पैसे मांगे तो एटेम कार्ड दे दिया, फ्रेंस के साथ मुवी जाना था तो खोड टिकेट लाके देते थे, माई डाड ऐसे खतम हो गया है, बताओ प्यार कब करोगी, एक डेट बता दो, तुम्हारी साथ प्यार करने का मतलए मैं डाड की दीवी फ्रीडम का घलत पाइदा उठाना, लोगों को फ्रीडम मिलता तो वो प्यार करते है, तुम्हें फ्रीडम मिल रहा है, तो प्यार नहीं करना, कैसी लडगी हो, तुम्हारी माँ क्या करती है, जिन भर सीरिल्स देखर उल्टी-पुल्टी बात ये करती रहती है, ओ, अतलब फैमिली में सब की हाटी हुई है, बैठो न, तुमको ये उनसे कम नहीं हो, नहीं, ग्यारा बज गया और उन्होंने तुम्हें खाना नहीं दिया, उन्हें बोलो मेरी बीवी का अच्छे से खयाल रखे, मैं जाके बोलू, आउंटी, ही मैं बोल दूगी, क्या बोलोगी, कि तुमने मेरा खयाल रखने को क्या है, किसका खयाल? मेरा. जो चाहता हूँ, वो बोलती ही नहीं है, मेरे दोस्स टाइम पास करने बाहर बस्टॉप तक बुलाते हैं, तुभी मना कर देता हूँ, तुम्हारी लिए तो मैं खाना छोड़ कर आगया हूँ, ये कोई कम है क्या? एक दिन जब तुम्हे मुझसे प्यार होगा और मेरे दिल का हाल समझोगी, तब तुम आई लव यू टू नहीं का होगी? I'm sorry का होगी, मुझसे पूछोगी कैसे मैंने इन फीलिंग्स को संभाल कर रखा? प्यार व्यार का चकर छोड़ो, तो जब शादी की गोल्डेन जुबली होगी, तब हम वैसे भी कुछ नहीं कर पाएंगे, तब हम फ्रेंड्स बन जाएंगे, तब तक सिर्फ प्यार होगा? तुम उपर क्या कर रही हो? मैं समझ क्या हूँ, तुम्हें नहीं, तुम्हारे पापा को डिस्टरब करना चाहिए, लेकिन क्यों? समझ जाओगे, इंतजार करो, ये बाबू कल तुम्हारे पापा की लाइफ में एंट्री मारने वाला है, बाई, रुको, असर हुआ? यहाँ से जाओ, यह यहाँ क्या कर रहा है? यह यहाँ कैसे टपक बड़े? हलो सर, क्या हाल है? क्या चल रहा है? लव चल रहा है. क्या कहा लव? कुछ लोग सुधरते ही नहीं. कोई चांस ही नहीं है सर. आपका क्या चल रहा है? मेरा क्या चलेगा? बस वही lectures कुछ लोग सुधरते नहीं तुम्हारी उमर में मैं सिर्फ पढ़ाई पर ध्यान देता था और मुझे exams में 95% मिले थे बिना WhatsApp और Facebook के इतने percentage लाना बच्चों का खेला सर तुम्हें समझाना यानि आ बैल मुझे मान बैल नहीं शेर आपका flore आ गया यहुआ लेक्षे देने आया यह है मिरी बेटें यहाँ शॉपिंग कर रही है उसे पेक अप करने मेरी गर्ल्फरेंड भी यहाँ शॉपिंग कर रही है तो तुम उसको शॉपिंग करने यहाँ आया हो बाड़ पर बाड़ां हुआ हुआ बापब, जो हैंसी जग! मुर जह आपकी बेटी मुझे जाने को कह रहे है, मैं जा रहा हूँ बिटेगा बाबू, ओ माई गॉड, डैडी स्टे आउट पापा गुम के यहीं आना था जा रहा हूँ, जा रहा हूँ एइ एसे लड़के को तुमने बॉइफ्रेंड बनाया है, पहले बता है क्यों नहीं? चेक्षट वाले के बारे में बताया तो था चेक्षट बताया था, पर उसका नाम नहीं मुझे नहीं पता था, कि आप उसे पहले से जानते हो वो बहुत बिगड़ा हुआ लड़का है मुझ जैसा स्ट्रिक्ट लेक्चरर भी उसे कॉपी करते हुए रोक नहीं पाया वो सरदर्द के बाम तक को सरदर्द दे सकता है मुझे अगर पता होता ना कि अब तुमारी लाइफ में वो तुमने मुझे जाने को कहा तो मैं चला क्यूं गया पापा हेलो पापा तुमने मुझे जाने को कहा तो मैं चला क्यूं गया यह मेरी बेटी है यह भी तो यही कह रही है ना एक मिनट तुमने मुझे जाने को कहा तो मैं चला क्यूं गया एक्चली तुमने मुझे कहा ही क्यों ए सुनो, ये मेरी बेटी की जिंदगी का सवाल है कोई मजाग नहीं है सवाल तो मेरी जिंदगी कभी है न मुझे अपनी जिंदगी मजाग नहीं बनानी है तो पच्छी साल तक मैंने इसे संभाल के रखा अगले छे महिनों में मैं इसकी शादी करने वाला हूँ प्लीज, मुझे टेंशन मत दो जिस बेटी को आप छे महिने में दूर करेंगे उसके बारे में इतना टेंशन हो रहा है मुझे इसके साथ साथ साल बिताने है तो मुझे कितना टेंशन होगा मतलब तुम कुछ भी कहोगे और मैं खामोश रहूंगा हाथ पे हाथ धरे तुभारी बगवास सुनता रहूंगा आप कॉलेज में मेरे लेक्चरर नहीं थे सुपर्वाइजर थे और सुपर्वाइजर वो होता है जो बस काम पर नज़र रखे तांग नाड़ा है यहां भी वही कीजिए हम दोनों जो कर रहे हैं उस पर बस नज़र रखे तुम होते कौन हो मुझे ओडर देने वाले तुम हो अधिया तोड़के तुम्हें हमेशा के लिए घर में बंद कर देगा अच्छा कार्ड पर मेरा अड्रेस लिखा हुआ है गर जाके आराम से मिली हो नहीं है बाइक की चार्व हो अब का जा मेरा अब कि हाम कुझ अब का Fey comenz tekrar तुम मेरे घर की घंटी ज़रूर बजायों मैं कुछ संजानी को मेरा नालायक बेटा है ना वोस कुछ सम्छा देगा प्रिटा मेरी बेटी को परेशां गता है मैंने ही उसे ऐसा करने के लिए कहा था विट आल माइ blessings कैसे बाप हो यह क्या कह रहे हो सम्धी जी आपकी बहुत सुंदर सुशिल और संसकारी है तुमारे बेटा जाहिल और एक दम गवार है कोई दामाद को ऐसा कहता है उसका अगर ढ़िला है तो उसका मतलब मेरा भी स्कुरू ढ़िला है तुमारा स्कुरू भी तुम्हारे बेटे की तरह ढ़िला है क्या बात कर रहे हो मेरी वज़े से उसका स्कुरू ढ़िला होगा उसकी वज़े से मेरा स्कुरू कैसे ढ़िला होगा जब आप ही ऐसा होगा तो मेरी बेटी को उस लड़के से बचाना होगा, इसका एक ही रास्ता है सॉरी पापा, मैं नहीं जानती थी कि वो इस तरह तमाशा खड़ा करेगा उसके लिए तुम क्यों मुझसे माफी मांग रही हो बेटा मुझे अपनी बेटी पर पूरा पूरा भरोसा है आओ, गुड नाइट बस बेटा एक बात याद रखना मेरी आखों में आशु सिर्फ तुम्हें घर से विदा करते हुए आने चाहिए इसलिए नहीं कि तुम खलत लड़के से शादी कर रही हो बुटकी, बुटकी, चिलाना मत, तुमने कभी क्लोरोफॉर्म सुगा है, एक मिनट रुखो, एक मिनट रुखो लगता है सारा खर्चा लाइटिंग पर ही कर दिया अच्छी खासी हाईट है फिर भी बुटकी कहके चिड़ाता हूँ कमाल है अच्छा है मेरे बदन पर लखी बर्ट माख है वरना मेरी डाल नहीं गलती पहली बार तुम्हें इस तरह सोते हुए देख रहा हूँ शायद कोई प्यारा सा सपना देख रही हो तुमसे बहुत कुछ कहना चाहता हूँ रात रात भर नीन नहीं आती आँके खुली रहती है एक अजीब सी फीलिंग है मानो जान निकल रही हो तुम्हें जोर से गले लगाने का मन करता है पर लगा नहीं पाता लगता है जैसे सीने पर सौ किलो का वजन लेकर गोम रहा हूँ पहले जब भी कोई रोमान्टिक गाना सुनता था तो मुझे वह बहुत बक्वास लगता था पर आजकल जब भी सुनता हूँ तो लगता है जैसे हारे इक गाना बस मेरे लिए लिए लिखा गया है मैं जानता हूँ कि फिलाल मैं जो कुछ भी बोल रहा हूँ उसका कोई मतलब नहीं बनता लेकिन भावनाओं को समझो यार शादी कर लेते हैं न न्यूली मैरिट का बोर्ड और फूलों से सजी कार लेकर पुरा शेहर गोमना है शादी में स्टीज पर तुम्हारे साथ फोटाग्रफर को एक बहुत ही फिल्मी पोस्ट देना है जब खाने में नमक कम डालोगी तो तुम्हें जूट मूट डांटना है मटर्निटी वॉर्ड के बाहर नर्वसली सिस्टर से आते जाते पूछना है कि मुझे लड़का हुआ या लड़की लड़का हुआ या लड़की ये सुनकर ऐसा मत सोचना मैं तुम्हारी इज़त नहीं करता मेरे ममी पापा में ऐसा ही प्यार है जो कभी हम में भी होगा अब तक मैंने कभी अपनी बीवी को हाथ नहीं लगा है तेरी इतनी हिम्मद कि तू उसे टच करें कितना चिपकेगा अबे उसे काट रहा है उसकी चुम्मी ले रहा है तेरी तो चला क्या इतने अच्छे फ्लो में था सब डिस्टरब कर दिया देर हो रही है बस एक और इंपोर्टन बात करनी है एक मिनट रुको आई विल पी बाक नमस्ते कैसे हैं सब ठीक है सुनो दूले का कमरा किस तराफ है उपर टॉयलेट के बाजुमा टॉयलेट के दूले तुम्हो इस शादी से खुश हो क्या तुमने कभी क्लोरोफॉर्म सुंगा है सुंगो मजा है भा टुमने करा मुटमने के बादी से तुमने के लटा थाहा है और कैसे लटाई लुमने के लगिता है झालेट लूलेट विलिएएएँएएभव्चाय सुआ परिको कौन है? कार में बैठो! जल्दी बैठो! मैं मैंने ये बैठो भी! अरे बैठो! लटकी वाले तो बाराज में बंदूग लेकर आगए! हे! मैं लोग गोलिया क्यों चला रहे थे? और ये आदमी कौन है? और मुझे अपने साथ क्यों ले आए? अगर पापा को पता चल गया कि मैं घर पर नहीं हूँ तो… मैंने तमाशा खड़ा करके शादी के सीन को वार का सीन बना दिया! तुम घर जाके पापा से कहना हमने एक शादी का बैंड बजाकर दूले को किड्नाप कर लिया! तुम क्या पागल हो गय हूँ? तुमने एक लड़की की जिन्दगी बरबात कर दी! शादी ना होने की वज़े से डिप्रेशन में आके उसने सुसाइट कर लिया तो… किर्थी! किर्थी! क्या बात है बदू? तुम इतनी घबराग है? मैं बहुत तर गई थे किर्थी एक तो सेटिंग करा ओपर से चाटा खा मेरी मदद करने के लिए थांक्स थांक्स किस लिए? बदू? तुम यहाँ तुमारा इंतजार कर रही है प्रसाद इने लेके जा चललल चललल गड़ी मेंगए प्रसाद उसने मुझे क्यों थांक्स का? वो तुमारी फ्रेंड है उसने तुमसे कई बार कहा था कि उसकी लव लाइफ में प्राब्लम्स है उसके बॉइफरेंड की आज किसी और से शादी हो रही थी तुमने दो उसकी बाद सुनी नहीं वो बेचारी आज सूसाइड करने की सोच रही थी और अगर आज इस बज़े से उसने सूसाइड कर लिया होता तो तुम बहुत पच्टाती और जिंदगी बर खुद को सिम्मेदार मांती मैंने ये सब अपने लिए नहीं किया आज अगर पुराना बाबू होता न तो तुम्हारी दोस्त एक लड़के के लिए आत्मत्य करिये सुनके कान के नीचे बजा के देता पर अब मैं खुद को उसकी जगह पर रख कर देखता हूँ सोचता हूँ तुम्हारी शादी किसी और से तो किसी का बाप या दुनिया की कोई ताकत हमें जुदा नहीं कर पाती पद्दू कीरती कीरती कर रहे थी इसलिए तुम्हें ले आया सज बताता तो तुम मेरे साथ कभी नहीं आती समझ मैंने या ता लड़कियों के दिमाग में चलता क्या है वैसे भी मेरी लाइफ में दो ही लीडीज हैं एक मेरी मा और तुम्ह गर नहीं जाना क्या का सब्सक्राइब लाइब वो रोज मुझे क्लास में डिस्टरब करता था, आज आया ही नहीं, रोज कॉरिडूर में भी मिलता था, आज वहां भी नहीं आया आज वो डिस्टरब करने नहीं आया, अच्छा है ना, तुम परिशान क्यों हो रही हो अरे मैं तुम्हे गुड न्यूस देने के लिए यहां बैठा हूँ, और तुम उसी के बारे में सोच रही हो हलो, मैं तुमसे बात कर रहा हूँ किर्थी, फोन पे हो पापा, ए आज सुबस से हम दोनों मिले ही ने, तुम्हारी दोस्त की शादी की तयारी कर रहा था, अगर यह बात ही तो पहले क्यों नहीं बताए मुझे, मैं कबसे तुम्हे गुड न्यूस देना चाहता हूँ, जूट क्यों बोला तुम्हारा नाम क्यों नहीं बताया, जब प्यार हो जाता है ना, तो इंसान जूट बोलता है, मैं आखिर प्यार में किसी से जूट क्यों बोलू, मैं जूट नहीं बोलूँगी, समझ गए, किसका प्द्धू का है पापा, निस्टर्ब हो गई हो ना, बिल्कुल नहीं, यहां तक कि पहली बार जब तुम्हें चांटा मारा था, तब तुमने कहा था तुम डिस्टर्ब होए, पर मैं नहीं हुई, तुमने मेरे लिए कॉलेज जॉइन किया, तब भी डिस्टर्ब नहीं हुई, पाद्धू को जब एक लड़के ने छेड़ा, तुमने उसे सबक सिखाया, पर तब एक डिस्टर्ब नहीं हुई, मेरे पापा तुम्हारी वज़े से बहुत डिस्टर्ब है, पर मैं डिस्टर्ब नहीं हुई, तुमने मेरी फ्रेंड की शादी कराने में मदद की, पर मैं डिस्टर्ब नहीं हुई, आज तुम सारा दिन मुझे भी डिस्टरब नहीं हुई आइलब यू कहके मुझे भी डिस्टरब करतो ला I'm sorry मुझे हाथ समझ में आया कि पिछले दो मुईनों से तुम्हारे उबर आखिर क्या कुजर रही थी तुम मेरे पास आ रही हो या मैं तुम्हारे पास आँ नहीं नहीं मैं आजाओंगी जब मुझे देखो तो गले लगाने से मत रोखना मुझे देखते ही गले लगा लेना मैं तुम्हें बाहों में उठा लूग और फिर डुएट गाएंगे हें मैं आओंगी पर अभी नहीं बाबा घर पर हैं कल सुबह 9 बजे मैं कल तक इंतजार नहीं कर सकता मैं तो अभी आ रहा हूं इतनी हटबड़ी माच आना अच्छा नहीं होता बाबू इतनी दिन मेरी हां सुनने का इंतजार किया है तुमने बस एक रात और कर लो हर बल के महसूस करो कि कि तुम बल-बल मेरे पास आकर मेरा हिस्सा बनती जा रही हो ठीक है ना अलो क्या हीरो भाईचान कौन पार्टी या पीटाई दस भाड़े के नए पाइलवान रखे हु महने हर एक को महने का पच्छास हदर पगार है तोटल पांच लग का इंवस्टमेंट है लेकिन क्या है ना अपन का इगो के सामने पानाच लग चिल्दर माफीक है वही दस पाइलवान तेरी जमिया को उटा कर मेरे पास लाएं हे तुझे तुम आ उधर खोटा मच चिल्ला तू इधर को आजा तेरा पूरा चिलाट अब उन तबियत से निकालेगा बहुत शौक है ना तेरे को पार्टी मनाने का इस बार पार्टी के साथ साथ मुझुरा भी होगा अब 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 अबाई दीता करो तारी आराक प्रएंगात कि जा अवेए आरातू कि व्र SJ ठैर कि थेल अड़ात कि अर्षार कि यार अवे несैंस कि विले कष्टा चरल यार युछ किCloud अंडे अयो प्रसे लिए कोण्ड़ कर दान गीर्दी सर्फ मेरी है अगर किसी ने उसकी तरफ आँक उठा के देखा, तो मैं उसे जिन्दा जमीन में गाड़ दूगा अगर किसी ने इसके पास आने की, इसे छूने की ऐसे नुकसान पहुचाने की कोशिश की, तो मैं उसे मौत के गाद दूगा भाई तुमने तो अपनलों को चारी प्रब्लम बताई थी, ये पांच भी कहां से पैदा हो गई रात भर जाक कर उस पल का इंतिजार किया जब कीर्थी मुझसे आई लफ यू कहेगी सपने में भी नहीं सूचा था कि कोई और बंदा मेरे सामने कहेगा कि वो उससे प्यार करता है उस बंदे ने मुझे साथवे आस्मान से समीन पर पटक दिया सिधार्त वर्मा, सब इंस्पेक्टर अफ पुलीस चार साल पहले जब वो किर्थी से मिला था तब वो सिर्फ से धार्तवार मा था तुम ही हो ना, तुम ही हो ना जिसने मेरे लिए सुसाइट करने की कोशिश की मैं जानती तक नहीं कि तुम कौन हो, तुमें कभी देखा तक नहीं तुमने सुचा कि तुम ऐसा लेटर लिखोगे और सुसाइट कर लोगे तो मैं तुम से प्यार करने लगूगी और ये लिखा किया तुमने? तेरा साया, लेटर लिखा है या हिंदी पिचरों के नम लिखे है किर्थी, उस लव लेटर पे पहन उसकी नहीं है, मेरी है तो तुम कौन हो? मैं तो पॉस इसका लेटर देने आया था तो तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? किर्थी, मैंने तुम्हे प्रपोज करने के लिए अपना लेटर इस कबूतर के हाथ भीजवाया था आई लव यू किर्थी लव करते हो मत्से, देखा ना मुझे लव करने का नदीजा क्या होता है तुम भी सुसाइट करके उपरवाले को प्यारे हो जाओगे अगर तुम ऐसे ही आखो में आखे डालके, रोज मुझे से बात करो कि तुम ऐसे ही मर जाओगा तुम मरो, कल मरते हो तो आज मर जाओ, पर मेरी जान छोड़ो किर्थी प्लीज मुझे परिशान मत करो, मेरा पीछा करना छोड़ दो तुमने मेरी लाइफ में बिना परमिशन एंट्री मारी है, आप मैं तुमारे घर में एंट्री मार के बात करूँगा घर में जवान सुन्दर लड़की हो, तो तुम जैसे लड़के इस तरह की बाते करने आएंगे ऐसा नहीं है सर अच्छा ये बताओ, मेरी लड़की को देने के लिए तुम्हारे पास है क्या है शादी के लिए मुझे क्या करना होगा पढ़ाई, नौकरी, आओदा, मुझे यकीन दिला सकते हो कि तुम्हारे साथ मेरी बेटी खुश रहेगी यही बात मैं कीर्थी से सुनना चाहता हूँ मुझे कुछ नहीं कहना है, जो पापा का फैसला है, वही मेरा फैसला है क्यों सुन लिया ना? क्या हूँ, अदाल नहीं गली तो यहां से चुपचाप जा रहे हैं? आज बाईस अगस्त है, यह डेट और अपने कही बात याद रखिएगा अब मैं जिन्दगी में कुछ बंकर ही आपके पास लोटूंगा, चलता हूँ मुझे पता करना था कि मेरी कहानी में यह नया ट्विस्ट कौन है सवाल का जवाब ढूनने के लिए मैं पुलीस स्टेशन केया बाईक पार्क करते हैं कीरती तुमने मुझे गले लगा कर बाईक पर राउंड मारने का वादा किया था ना? आचा आओ, शर्मानी की क्या बात है? प्यार किया तो डरना किया, आज आप कीरती तुम से प्यार करती है? कीरती, क्या तुम इस लड़के से प्यार करती हो? यह इस बात का जवाब नहीं देगी, आपकी इज़त करती है पर ये कौन है और इसने क्यूं कहा कि ये कीरती से शादी करने वाला है सही कहा कीरती से शादी करके मेरा दामाद बनने वाला है ये इस महिने की 26 तारी को मैं इनकी शादी कराऊंगा इसकी और कीरती की शादी होने वाली है जोक अच्छा है बाद में याद दिलाना हस लूँगा यह जोक नहीं है हाँ और क्या है हो सकता है लड़कियों को हाजर जवाबी पसंदो लेकिन मेरे पुली स्टेशन में यह सब नहीं चलेगा अब तक तुने क्या किया उससे मुझे कोई मतलब नहीं है कीर्थी मेरी होने वाली बीवी है उससे दूर रहना यह प्रसाद सौ का नोट देना यह सौ का नोट रखो और कीर्थी को भूल जाओ रखवा रखो जेमें रख दो इस मजाग का क्या मतलब है तो पुलीस वाल आया ना तो रिश्वत लिए बेना काम नहीं करेगा ए प्रसाद एक नोट और देना तेरी इतने हैं मतलब शिद्धो रुख जाओ मुझे इससे बात करने दो किर्थी एक सवाल पूछताओं मुझे उसका सीधा जवाब चाहिए मैं सिर्फ आपके पसंद के लड़के से ही शादी करूगी पापा समझदार है मेरी बेटी पापा 26 को मेरी शादी कराना चाहते हैं बाबू उससे पहले तुम्हें कुछ ऐसा करना होगा कि वो तुम्हें बसंद करें तब उन्हें तुम ही अपना दामाच चुनना होगा मैं शादी के मंडप में दुल्हन की तरह बैठी होंगी पर तुम मुझे मंगल सुत्र पहनाओगे और मेरे पापा मेरा कर्ण्यादान करेंगे अच्छा तो ये पंगा है आज मुझे पता चला कि मेरी बेटी कितनी भोली है अगले 25 दिनों में तुम मुझे कन्विंस करोगे कि मैं कीर्ती की शादी तुमसे करा हूँ इंपॉसिबल सिद्धू ने कीर्ती से चार साल दूर रहके अपनी पढ़ाई पूरी की क्योंकि मैंने ऐसा कहा था उसने नौकरी हासिल की ताकि वो कीर्ती को खुश रख सके तुम्हारे पास क्या है सिर्फ तुम्हारा एटिटीटीड और सड़क छाप अकड तुम मुझे कभी कन्विंस नहीं कर पाऊगे आपने कभी सोचा था कि मैं एंजिनियरिंग पास कर पाऊंगा आप इने बुग दे कर पास कर आया ना कभी सोचा था कि कीर्ती मुझसे प्यार करने लगेगी पर खुच सुना ना जब ये सब हो सकता है तो ये भी मुम्किन है कि कीरती की बात सचो और आप मुझे दामाद चुन ले मेरे पास अब भी 25 दिन है Only one moment आपको लगता है आपको कन्विंस करने के लिए मुझे एक पल नहीं मिलेगा खेर आप बस 42 साइज शर्ट और 32 वेस्ट की पैंड का इंतजाम करके शादी की तयारी कीजिए जल्द मिलेंगे सिद्धू, कीरती कन्फ्यूस्ट है वो उसकी नादानी को प्यार समझ रही है तुमने मुझे अपनी लगन से कन्विंस किया है तो आने वाले 25 दिनों में तुम कीरती को अपने प्यार से कन्विंस नहीं कर सकते उसे अपने प्यार का एहसास दिलाओ कल कीरती का बर्दे है हैपी बर्दे कीरती, मैं पिछले 4 सालों से तुम्हारे बिना तुम्हारा बर्दे मना रहा हूँ बस बताना चाहता हूँ कि मैं तुम्हें कितना मिस करता हूँ और तुमसे शादी करने को कितना पिताब इसलिए सोचा कि यह वीडियो बना दो और फाइनली मैं खुद तुम्हें विश्करना चाहता हूँ हैपी बाथ्टे कि इर्थी विल्यू मैरी मी चार साल में मैंने तुमसे जितना प्यार किया है तुम उसे चार दिन में नहीं समझ भाओगे पर मुझे चल्दी नहीं है मैं तुम्हारे जवाब का इंतजार करूँगा अबे तु किरती के कॉल्स क्यो नहीं उठा रहा आज बप्रद्दे है हाँ ये आपी बप्रद्दे तु यू वाली फोर्मालिटी मेरे दिमाग में नहीं गुष्ती दिमाग हटता है तु किरती के फादर को इंप्रेस कर रहा था था ना उसका क्या हुआ अब भी तेईस दिन बचे हैं क्या सोचा तूने तूने क्या सोचा है कुछ नहीं प्यार के लिए मैं खुद को बदल नहीं सकता बस एक खास पल चाहिए अबरे भाई फोन उठाले इंकम्मिग तो फ्री है एलो फुष nove heaven a핑कतिंगर को मुझे भी वैक्र करriel आ और को कहां किस अग्रों आपउट नीचे फिक बिल्कुल नहीं मेरी लाइफ में तुमसे पहले सिग्रेट ने इंट्री मारी तुम्हारे बाद कोई दूसरी लड़की आए तो तुम्हें छोड़ दूगा क्या लाइफ में जब एक बार कोई चीज पसंद आती है तो उसे छोड़ता नहीं बाते बनाने में तो एक्सपर्ट होतो तुम जानते नहीं हो कि आज मेरा बर्टे है हमारे प्यार के बाद ये मेरा पहला बर्टे है मुझे लगा कि कोई सरप्राइज किफ्ट दोगे, चौकलेट दोगे कम से कम एक रोस तो दे ही सकते हो मुझे बर्टे वेश तक नहीं किया तुमने मैंने कहा ना, यह सब मुझे पसंद नहीं है सिद्धू कल रात मुझे बाहर लेकर गया था और उसने मुझे सप्राइज भी दिया डायमंड रिंग देकर उसने मुझे प्रपोस किया तो मकर अपने पैरों पर खड़ी हो जाओ तो हमें अपनी लाइफ में कॉंप्रोमाइज नहीं करना पड़ेगा सारे ओप्शन्स होंगे हमारे पास ओप्शन्स तो तुम्हें वैसी लाइफ चाहिए अटो लेकिन कहा तुम चलो ना कहा ले जा रहे हो यह कहा अगए यह सचे पांच मिनिट के लिए तेरा शोरूम मेरा पांच मिनिटा पुराना दोस्त है पर मुझे यहां क्यों ले आयो इसे एक शोरूम नहीं हमारा घर समझो अगर मैं अच्छा कहासा कमाने लगूँगा तो हमारा ऐसा ही एक घर होगा अब अपने घर के लाइफ को एंजॉय करते हैं बैठो ला तीवी ओन करो ओ यह देखना है ओके ऑप्शिंज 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 हलो मैं यहां बैठी हूं तुम वहां जाकर क्यों बैठ गए मुझे मास्च देखना है जब हम अमीर होंगे तो आप्शिंज की कमी नहीं होगी हम जो चाहे देख सकते हैं टीवी देख लिया अब सोते हैं चलो बैठो तो सोने से पहले क्या करती हो बुक पढ़ती हूँ और सो जाती हूँ यह लो बुक पढ़ो और सोजा अब तुम कहां जा रहे हो तुम पढ़ रही हो ना मुझे सोते वक्त बिल्कुल रोशनी पसंद नहीं है इसलिए मैं यहां सोँगा रिच लाइफ का यही तो फायदा है हम अलग अलग बेडरूम्स में सो सकते हैं आप्शन्स होंगे कॉम्प्रमाइज क्यों करना गुद नाइट चलो आप कहां चलना है तुम कहना क्या चाहते हो मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है चलो तो एक बाबू गी तुम मुझे कहां ले करा है अचलो नीचे उत्रो यह अमारा घर है आओ मा क्या हुआ है ऐसे कह देख रही हुँ यह तुम्हारी बहु है है तुट आओ बिटाओ यहां बेटो सुनिये जी आपने बिल्कुल सही कहा था यह तो सच में चांद का टुकड़ा है घर में सब कैसे हैं बिटा अहां जी सब ठीश कौन बनेगा मेरा पती प्रोग्राम देखती हो ना नहीं मैं मूवीज देखती हूं टीवी शोज देखना अच्छा नहीं नहीं ठीक है जो चल रहा है चल नहीं दीजिए अरे ऐसी कैसे हम तुम्हारी पसंद देखेंगे परिवार के साथ बैठकर टीवी देखने का अलग ही मसा है रुको मेटा तुम लोगों ने बाहर तो कुछ नहीं खाया सुबैसे भूके घूम रहे हैं ओहो तीन बजगे हैं तुमने अब तक कुछ नहीं खाया जरा रुको मैं खाना लगाती हूं अरे बस बस बेटा फिश करी बनाई है पसंद है ना पसंद है पर मुझे कांटा निकालना नहीं आता दोनों एक जैसे हैं इसे भी कांटा निकालना नहीं आता शादी के बाद दोनों एक दूसरे के कांटे निकालते रहे ना कोई बात ने मैं निकाल देती ने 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 आंट नहीं नहीं बेटा, मुह खोलो थांक्स अंटी बेटा, थांक्यू अंकल, आंटी ये शब्द मेरे कान पर नहीं पढ़ने चाहिए ठीक है पापाजी बेटा आइम प्राउड अव यू लेकिन क्यों तुम्हें मनाने के लिए इसे दो महीने दिये थे पंद्रा दिन में काम कर दिया वा बेटा एए, कांटे ठीक से निकालना हाँ, ठीक है बहुआ आके तो बेटा भूल गई तू तो मेरा राजा बेटा है ले खाना बहुत टेस्टी है माँ तो और खा, ले सुन, पासा सीधी नजर उतार रही है या उली मुझे पता है, इस पर थूको यह हमारा कमरा है दर्वासा बंद मत करो क्यों, क्या हो हमारी शादी नहीं हुई, सब गलत सोचेंगे ऐसा क्या? जरा सोर से बोलो गर का टोटल अरिया 700 स्क्वेर फीड होगा ऐसा क्यों? बड़ा घर लेनी के आउकाद नहीं है वो नहीं कह रही, जोर से क्यों बोलू क्योंकि हमारी शादी नहीं हुई है तो दर्वासा खुला छोड़कर जोर से बात करनी चाहिए वरना बाहर वाले सोचेंगे की अंदर कुछ कडबड चल रही है हाँ एक बातरूम पीछे की तरफ भी है वैसे कमरा बहुत अच्छा है बस्टॉप यहां से सिर्फ दस मिनिट की दूरी पर है तुम्हारी घर में तुम्हारा हाथ पकड़ की बैटनाम बहुत अच्छा लगता है खुश होना पहले जो शोरूम तुमने देखा वो मेरी लाइफ नहीं है यह मेरी लाइफ है सब पैसों के पीछे भागते हैं पर पैसों के पीछे पागल हो जाओ तुम्हाब आप से बात करने के लिए भी टाइम टिबल की जरूरत पढ़ती है यह है असली लाइफ अब भी चाती हो कि डाइमंड ड्रिंग देकर तुम्हें प्रपोस करो अगर हां तो ऐसा ही करूँगा फिलहाल मेरे पास सिर्फ यही रहेंगा भाई भाई कीरती से मैं बात कर लोंगा सिद्धू तुम शादी की तैयारियां तो शुरू कर दो ठेक अंकल मैं कीरती से मिलकर जाऊंगा कीरती हम तुम्हारा ही इंतजार कर रहे थे शादी की बात हो रही थी महुरत 26 तारिक का निकला है तुम्हारी तरफ से तुम जिनको भी बुलाना चाहती हो उनके एक लिस्ट बनाके मुझे देदो ज्यादा टाइम नहीं है बेटा अभी हम शादी के कार्ड सेलेक करने जा रहे हैं तयार हो जाओ सिद्धू अगर हम कीरती को शादी की तैयारियों में ऐसे ही उलजाये रखेंगे तो उसे बाबू के बारे में सूझने का वक्त ही नहीं मिलेगा लेटिस्ट डिजाइन है सर बहुत सुन्दर प्राइस ये एक कार्ड आपको पड़ेगा 500 रुपीज में बाबू की पॉकेट मनी इस कार्ड के प्राइस से भी गम होगी और मेरी बेटी से शादी के सपने अचा है ना बेटा बुटकी ने यहां क्यों बुलाया मुमी प्राइस मैं जाता हूँ इस ओकी क्या आतर्शमा है सुपब पेर जड़ा साइट कीजिया ना थोड़ा सा ने ने किसी की नसर ना लगे आप और ये गडूस कैसे है लगता है मैं तुम्हारी मम्मी का फुल सपोर्ट है जो चीज मेरे पापा को पसंद नहीं आती वो मम्मी को आटोमाटिकली पसंद आती है बात ये है मम्मी को मेरी तरफ से लव यू कह देना मम्मी के बारे मैं बाद में बात करेंगे पहले मुझे सिद्दू की बारे में कुछ बताना है देखो ये वो मैसेजिजे और वीडियोज है जो सिद्दू ने मुझे भीजय है हणिमून के लिए सिद्धू के परिवार वाले कर मेरे घर पर शादी का कार एक्सचेंज करने आ रहे हैं तुम हाथ पर हाथ रखकर बैठे रहना और इंतजार करते रहना शू मुरं निगला जा रहा है शादी के कार दीजे जजमाल सब्सक्राइब करो जल्दी सब लोग आ गए ना हां सब लोग यहीं तो हैं सब्सक्राइब यह तुम लोगों ने क्या तमाशा लगा रखा है शादी 26 को होगी यह तैय हो गया ना एक फैमिली को कार्ड एक्सचेंज करने का मौका मिला तो दूसरों को भी मिलना चाहिए वाट इस डैड़ी सत्यनारान संधी जी महोर्त निकला जा रहा है पत्रिका की लेंदेन कर लें कार्ड एक्सचेंज की कर लेते हैं कीर्थी की शादी का कार्ड खाना खाने जरूर आना पापा एरे बेटे की भी शादी है आपको गिफ लेके आना है अगर तुम नहीं आए तो भी मुझे यह सब क्या है बैठी है ना शुरू करें शुरू जाओ हां तो बिटी अब तुम क्या पढ़ रही हो दिन में एंब्या की किताबे पढ़ती हो रात को मेरे भीजे एसमेस पढ़ती है क्या तुम्हें खाना बनाना आता है हां बताओ शादी के बाद खाओ गली में तुम्हारे नाम का ठेला डालेंगी हो गया तेरा तेरे जमाने के सवाल पूछे की तो लो घसेंगे ही मैं मेरे जमाने के सवाल पूछता हूं देखना भी गाने में गला कैसा है हां इनका जजमान, एक छोटा सा संदे है, हाँ पंडी जी, आप दोनों में से कोई एक किर्ती से शादी करेगा, ये तो समझ में आया, तो दूसरा क्या शादी में शहना ही बजाएगा, ये तुम से पूझ रहा है, जवाब दो, है, बिटा, मैं जवाब दू, बता दो किर्ती और मेरी शादी के बाद तू क्या करने वाला है, सब का मुझ से ही करवाते हैं, ये बगवान, ये आकाशवणी का हैद्रबाद के इंद्र है, इस गाने की फर्माईश की है सिधार्त वर माने, जा गाड़ी पार्क कर गया, वहले पार्किंग सिफ चार पईयों के लिए होती है, दो पईयों के लिए नहीं सर, दो पईयों मेरे ले ले ले, अब हो गई ना फोर वीलर, अंधर चले पापा, तू प्लस टू का हिसाब आ गया इसको, तुम यहां क्या कर रहे हो, हम जहा र शादी की शॉपिंग सर, बेटी की शादी की, जमाई कहा है, यह रहा, इस एरिया का सब इंस्पेक्टर है, क्या बात है, सब इंस्पेक्टर आपका जमाई है, continue, continue, ने, ममी, यह साड़ी कैसी लग रही है, अरे मुझसे क्यों पूछ रही है, अपने होने वाले पती से पू सर, आपका जमाई कौन है, बताया तो, यह मेरा जमाई है, और यह वाला, यह, मैं इस लड़के को नहीं जानता, आप तोनों का रिलेशन, पती-पत्नी, और यह प्रोड़क्ट, हमारी बेटी, और जमाई, यह रहा, सासुमा, पाव का नाप लिए, एक पेक फ्री का ओफर स उसे, उसे एक हानीमून पैकेज देते, और आज, यह प्राइज आपकी बेटी को मिला है, यह तो दुलन की टिकेट हुए, दुले की का है, वो तो दुलन पहले ही ले गया, सिद्धू, कल शादी के कार के एक्सचेंज के समय उसने तमाशा खड़ा किया था, मैंने कुछ न उसे इस बार रोकना ही होगा, सिद्धू, रूल्स का पालन करना है, करो, रूल्स को तोड़ना है, तोड़ो, बस वो वहाँ आने ना पाए, आज तक मैंने खुद को कंट्रोल किया है, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि मेरा खराब इंप्रेशन पड़े, अब मैं दिखाता ह कि शादी करेगा, चल हमारा छोड़, लेकिन कीर्थी के लिए तो कपड़े लेने होंगे ना, हाओ, नरेंद्र, नाई, नाई, मड़र सस्पेक्ट को जेल में रहने देना, बागी सब को रिहा कर दो, मेरे बार में किजड़ी पका रहा है, नाई यार, मैंने चाहता कि मुझे बेवजा अंदर डालेगा और मैं चुप-चाप देखूँगा, क्या कर लेगा बे, लड़ो मत बेटा, प्लीज, मैं तुम्हारी माँ जैसी हूँ, शान्त हो जाओ, आप मेरी माँ की तरह हैं, यानि मेरे बाप की रखहले, छोड़ दे बेटा, पैसो मस्कर, क्या कर बिना जुर्म के जेल नहीं जाएगा, कर लिया ना जुर्म, द्यूटी पर खड़े ऑफिसर का कॉलर पकड़ने का, और कोई जुर्म करेगा, अब तो धूग गया, चल माँ घर जाओ, मैं आ जाओंगा जैसा सोचा था, वैसा ही हो रहा है, तुझे कीर्थी चाहिए ना, कसम से आज के बाद तुझे उसका चहिरा भी नहीं देखने दूगा, कल रात आठ बजे हमारी शादी का संगीत है, मैं वहाँ हीरो की तरह ना जूगा, और तु यहाँ सलाखों के पीछे, अपनी किस्मत क ना रोएगा, कैसा लगा मेरा प्लान? यह है, तो मेरे घर के बाहर बेटे बापा मेरे कान में नया प्लान क्यों बता रहे हैं, हाँ, अहाँ, वो कह रहे हैं कि संगीत संध्या में सेलिबरेशन करूँगा, मैं और डिपरेशन में यहाँ पड़े रहों के तुम, अब यह य यह बाबू ने ग्रूप में मैसेज भिज़ा है तुने देखा क्या वो पॉली स्टेशन में है यह किसे मैसेज कर रहा है इसका फोन ले लो एए फोन दे फोन दे फोन दे क्या हुआ आप पॉली स्टेशन गए थे ना बाबू नहीं आया टेंशन क्यों ले रही हो तुम अपने बेटे को नहीं जानती क्या वैसे पुली स्टेशन जाते वक्त उसने तुमसे कुछ कहा था क्या उसने कहा था वो आ जाएगा उसने कहा है तो फंक्शन शुरू होने से वो आ जाएगा टेंशन मतलो तुम भी लूंगी पहन लो जाओ अरे यहां लाइन क्यो लगी हुए सूबसन मैं आपके साथ हूं सेर सलाम साफ सब लोग आपका ही वेट कर रहे हैं ए पबली के लिए पादी ला रहे सीधा खड़ा रहो नरेंद्र सर इस स्टेशन में भीड किस बात किये बाबू ने आपसे बदला लेने का प्लान बनाया है इसके कॉलनी के लोग किसी ना किसी चीज की रिपोर्ट लिखाने आए हैं अब तक धाइसो केस जमा हो गये हैं और यह नाड़े का बाबला है दरहसल वो नाड़ा नड़ियाद का था किसी ने खीच लिया उसके पजामे से और यह अंडर्वेर का बाबला है वहीं अंडर्वेर पहनकर उसके दादा जीने जंडे गाडे थे चोरी का केस तो बनता है सर बेटा सिद्धू शौक लग गया ना? अगला केस तो सुनो, शौक के साथ क्रेजी हो जाओगे शामलता, लाइं में इतनी पीछी क्यों खड़ी हो, आगया आजाओ हटा, हटा, हटा कभी 80 साल की जवान लड़की देखी नहीं आपकी क्या समस्य है दादी माई इव टीजिंग केस है, हमारे एरिया के सारे बुढ़्धे मुझे देखकर दांस करते हैं शेडखानी तो इनके जैसी खुबसूरत लड़कियों के साथ होती है एकस्पारी डेट के साथ नहीं मैं उसे दो साल बड़ी हूँ आज भी उन बुढ़्धों के लिए मैं छपपन चुरी हूँ ठक गई हूँ मैं उन ठरकियों से दादी माई, मैं समझे कि आप पर क्या-क्या बीती है मैं लिखता हूँ पैर कबर में है लेकिन डेट शानी है हाँ, सामू पैर को मिलते हैं जाटा पंजागो टाएरिया से एक लड़के को निजी स्वार्थ के चलते सब इंस्पेक्टर सिधार्थ ने अरेस्ट कर लिया पुलिस स्टेशन में अफरा तफ्री का माहौल है सुबह से हजारों लोग केस वाइल कर चुके हैं अरे बड़े साम सेर मैंने सुनाया कि बाबु नाम के लड़के को आरेस्ट किया है केस क्या है केसाई को फोन दो अभी देता हूं सर कमिशनर सर असल में हुआ यह था कि नौकरी इसलिए नहीं दिये कि परस्नल रीजन के वज़े से लोगों को आरेस्ट करो सर आप जानते नहीं है मीडिया हम पर उंगलिया उठा रही है सैर मेरी मानिये तो कंप्रमाइज मैं कंप्रमाइज हरकेज नहीं करूंगा देखते हैं अभी यह क्या करता है इतने से पेट नहीं बढ़ा गया है लड़की एक दिवाने दो दिमाग हमारा खराब हो रहा है एए पैटने को बला क्या बैट जाओ ना जी मेरे पुलिस टेशन में मुझसे होश्यारी अच्छा बता तेरा क्या प्राबलम है चार मिनार गायब हो ना क्या कहां- पहले यह बता तेरे बापने खरीदा कब अगर चार मिनार गायब हो गया ना तो उसका केस दिल्ले में लिखेंगे उसका और बता वैसे आपका पर्स कहा है जोपी के नीचे है कहा है मेरा पर्स मेरा पर्स कहा है उसके रिपोर्ट लिख दो ना कैसा लगा लॉजिक क्या लॉजिक हो ना क्या लॉजिक हो ना क्या लॉजिक हो ना क्या लॉजिक हो ना क्या चुप रहो रहे जा तुझा रहे तेरा हो गया आप फोन इसका है कि तेरा नेक्स्ट चिंट बेटा अरे तुछे भी प्रॉब्लम है तुमारी मेरी पेंसिल गायब हो गई अरे रे उपर वाला कितना कठोर है पेन पेंसिल का केस नहीं लिखा जाता है घर जा बेटा योर ओनर एक छोटा सा बच्चा दिल में बड़ी उमीद लेकर खोई हुई पेंसिल के रिपोर्ट लिखाने आया है अगर आप ने उसका केस नहीं लिया तो सोचे उसके दिल पर क्या भीतेगी हाँ उसका कानून से भरोसा उट जाएगा सिद्व साब मिया कल उटके वो चोर मवाली या फिर टर्रिस बन जाएगा और इसके जिम्मेदार सिर्फ आप होंगे यह कौन सी फिल्म का सुपर ही डालोग है बाबा मुझे क्या पता लगता है स्पेशल केस है तुम्हारी पैंसिल कैसे गायव हो गई शापनार में पैंसिल डाली आदे घंडे तक घुमाता रहा गायव हो गई क्या लॉजिक है क्या लॉजिक है बेटा नेक्स्ट बाई जिंडू बाई भाहिया हालाद बच से बत्तर होते जा रहे हैं भीड कम होने का नाम नहीं ले रही आखिर पुलिस कर क्या रही है सर ये टीवी पर क्या तमाशा चल रहा है मुझे मीडिया के कॉल्स हा रहे है उस लड़के को अभी छोड़ दो आदरवाइज आइम गटो टेक स्ट्रिक्ट आक्शिन्स अगेंस्ट ये आप मेरी बात तो सुनिए एक चछड़ूगा ले मैं बात आलोगा आपने कहा था कि इसके मुझ लगना अपना लेवल कम करना है इसलिए इसे इग्णोर कीजिए मेरी बात मानिए इसके साथ कंप्रमाइज कर लीजिए इससे आप शाम को अपनी संगित संध्या का मजा ले पाएंगे और फिर हमें ड्यूटी भी तो करनी है वरना फिर वही लड़ाई वही टेंशन ठीक है इससे काव ये लोगों को जाने को बोले उसके बाद इससे छोड़ूगा मैं सर सुन लिया ना बाबू ये प्रसाद हां ये मुझे छोड़ने की बात करने हैं सबको बोले कटिंग मार के आएं सेट है चलो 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 चाहे बिस्किट बाहर है चलो तुझे लग रहा होगा कि तू जीत गया मैं तुझे छोड़ो मनें ओफिसर लीड सर क्या आपने बाबू के अपने पर्सनल मैटर के लिए रेस्ज किया था है बिल्कल नहीं एक झोटा सा मैटर था जो अप्सव्र दो साइड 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 अटो साइड हाँ साइड आई सर आपको आरेस्ट की यह था? एसा इने बताये कि छोटा सा मैटर क्या ये सच है अंदर क्या हुआ वह में डीटिल में नहीं बता सकता बस एक छोटी सी कहानी सुना कर एकस्प्लेयन करूंगा कहानी का नाम है गजेंद्र मोक्ष एक नदी हुआ करती थी उस नदी में एक छोटा सा मगरमच रहता था एक दि कि साक्षात विश्णु भगवान को मांडवली करने आना पड़ा विश्णु जी के कहने पर मगरमच ने हाथी को जाने दिया वहाँ से जाते हुए हाथी ने सोचा दार मैं इतना बड़ा हूँ मगरमच इतना चोटा जानते हो मगर मजने आंटिट्यूड मारते हो यह क्या जवाब दिया है? हो सकता है, जंगल में तु बहुत बड़ा तुर्रम खाँ है, पर पानी में मैं हूँ लोकल! यह भी लोकल है मिस्टर सिद्धार्थ, जब तक इन केसेज की इन्वेस्टिकेशन्स होकर सारी फाइल्स बंद नहीं हो जाती, तुम इस पुलिस्टेशन के बाहर कदम नहीं रखोगे, बात समझ में आई, तिस इस एन ओडर! तुम इससे प्यार करती हो, तुम्हें वाकई लगता है कि यह प्यार है? किसी अजनभी के लिए अपने पापा से दूर हो जाना यही तुम्हारा प्यार है? अपने बाप की इज़त सर्याम रिष्टेदारों के सामने उच्छालना यही प्यार है? सर, बात यह नहीं है, मैं अपनी बेटी से बात कर रहा हूँ, तुम्हारा इससे कोई संबन नहीं है, इसने उस दिन क्या कहा था? जब आप इतना टेंशन में हैं क्योंकि आपकी बेटी अगले छे महिने में आपसे दूर होने वाली है, तो सोचिए मैं कितना टेंशन में हो इक बात बता हो, मैं यहीं अभी क्या भी तुम्हारी शादी इससे करा देता हूँ, बोलो, तुमने अपनी फ्रेंड को मेरे बारे में क्या कहा था? मेरे पापा उस डायरी की तरह है, जो मैं हर रात लिखती हूँ, आखरी बार तुमने मेरे बारे में अपनी डायरी में कम लिखा था आज जरूर लिखना कि पिछले एक महिने से तुम्हारे पापा किस दर्द और घुटन में जी रहे हैं तब तुम्हारे हिसाब से एक बाप के लिए ये खाब देखना कि उसकी बेटी आगे जाकर एक अच्छी जिन्दगी जिए ये गलत है तुम्हें एक ऐसे घर म का सही का है क्या यह सही है सरा मेरी बात तो से मैंने कहा ना यह मामला सिर्फ मेरा और मेरी बेटी का है तुम बीच में मत बोलो चले जाओ कि इसे यहां से जाने को काओ प्लीज सर लेकिन प्लीज कि अच्छी जाओ बात करनी है तुम्हारे पापा चाहते हैं कि तुम्हारी और मेरी शादी कल ही होनी चाहिए और मैं जानता हूँ कि तुम मुझसे बहुत प्यार करती हो तुम्हारे पापा की इच्छा पूरी हुई तो तुम मेरी पत्नी बन जाओगी और अगर तुम्हारी इच्छा पूरी हुई तो मेरे पास सिर्फ वो यूनिफॉर्म बचेगी जो मैंने तुम्हारे लिए हासल की कल से जब मैं वो यूनिफॉर्म पहनूँगा तो मुझे तुम याद आओगी भले ही मैं तुम्हें खो चुका हूँगा अगर मेरा प्यार सच्चा है तो मुझे तुम्हारा प्यार तुम्हें सौप देना चाहिए और आज मैं तुम्हें वही देने आया हूँ मैंने तुम्हारे पापा से वादा किया था कि एक दिन तुम्हें प्यार करोगी और आज मैं हार गया किर्दी, मगर मेरी हार में, तुम्हारी हार नहीं होगी बाबु की जीत होगी और तुम्हारी उससे शादी और उसकी जीत को पक्का करने के लिए, मेरे पास उसके लिए एक नौकरी है चालीस हजार रुपे महीना सेलरी है, बाबु से कहो कि ये चिठ्थी वो तुम्हारे पापा को दिखाए और तुमसे शादी कर ले तैंक यू सिद्धू, तैंक यू सो बाच आप चलो पापा को फोन करके बोल दो कि तुम्हें जॉप मिल गई है और जल्दी से मेरा हाथ मांग लो, देख या रहे हो, कॉल करो ना प्लीज, जल्दी करो हलो आपकी बेटी ने मेरे लिए जॉब ढूंड़ी है ताकि आप मेरे उससे शादी कर वा है उसने कहा यह मैं आपको बता दूँ अब शादी कर लूँ उससे कीरती शायद आपकी चाल नहीं समझ पाई मैं नहीं बदलने वाला कीरती से शादी करते वक्त में वहीं बाबू रहना चाहता हूं जो उससे पहली नजर में देखते हैं उससे प्यार कर बैठा था फिलाल आपकी बेटी थोड़ी कन्फ्यूज लग रही है घर आए तो उससे अच्छी तरह बिठा के समझा दीजिए तुम्हें इतना अटिट्यूट क्यों भा रहा है मैं जब यहां आई तो कितनी खुश थी कि अगर तुम्हें ये नौकरी मिल गए तो कल हम खुशी-खुशी शादी कर पाएंगे जिंदकी को हराम से जी पाएंगे सोचा इस जॉब से तुम्हें जिंदगी में क्लारिटी मिल जाएगी तुमने कहा था मेरे पापा को कन्वेंस करोगे क्या एक बार भी कोशिश की तुमने तुम ऐसा नहीं करोगे जिर्द परड़े रहोगे और हमेशा मुझे ही तुम्हें समझाना होगा सिद्धू को देखो मेरी खुशी के लिए कुछ भी करने को तैयार है और तुम होगी मेरी ही गलती थी जो मैं तुम्हें समझाने यहाँ पर चलियाई शादी कर लेते हैं न प्लीज भूलों से सजीकान में तुम्हारे साथ पूरा शेहर पूरा शेहर गुंगना चाहती हो ऐसा है सर यह बहुत एमोशनल हो रही है इन्हें सही सलामत घर ड्रॉप कर दीशे यह सागानोट रख आर कीर्थी मुझे तेदे क्या है डर लग रहा था कि कई मैं कीर्थी को खो न दू 25 दिनों तो कि खास पल का इंतजार कर रहा था दिन घंटों में बदल रहे थे और घंटे मिनिट में पर वो खास पल नहीं आ है कर दूंटों में युझ को एंटों में आ है युझ कर दो पास पास कर दो हेलो आप लोग कौर है क्या चाहिए आपको ओ लांडिया के बगल में जो बैठेगा कहां है उस असुर कानाती हो हमको चाहिए तुम्हारा दमाद बलाओ से हेलो सुद्धू हेलो बाबू कितनी देर इंतजार करना पड़ेगा कामर गया वो यह कौन है यह होने वाला जमाई ही है पर कीरती का होने वाला पती हमारे तामाद को किटना किया ही है ही है हाँ ही है हिए यह बिंग अर्ण एफ यह झाल अजिख एए एक कदम भी आगे बढ़ाया तो लड़की का भेजा बाहर होगा पेटा उस दिन जो हमारी आँखों के सामने हमारे जमाई को पीच साधी से एक लॉंडिया के लिए उठा के ले गया था वो तू ही है ना हम तुम दोनों को उसी दिन ठोक देते जब तो इसकी दोस्त के लिए हमारी बेटी की जिंदगी बरबाद करके हमारे दमाद को उठा ले गया पर अगर हम तुम्हें मार देते तो हमारा बतला अधूरा रह जाता हो समझा क्या जैसे दुलहन की तरह ये सजी है वैसे ही उस दिन हमारी बेटी साधी के मंडप में बिलकुल तैयार बैटी थी इसलिए हम इसकी जिंदगी नर्ग से बत्तर बना देंगे हर पल हमने इस वक्त का इंतजार किया है ताकि इसकी साधी के दिन ही इसके पती को मारके इसकी जिंदगी बसने से पहले ही से उजार दू पर लड़की की मा कहती है ये उसका होने वाला जमाई है और तू उसका पती अब बता उसे शादी कौन करने वाला है बता बोल कहते हैं मरने से पहले इंसान की पूरी जिन्दगी उसे नजर आजाती है आप चुप क्यों है? बोलिए? दुनिया भर में धिंडोरा पीटते हैं कि वो आपका जमाई है तो बोलिए ना, बताइए इने अरे! वो जमाई नहीं है तुम तो उचल-उचल के सबसे कहते थे तुम जमाई बनने वाले हो सर, हॉल के बार बोर्ड लगा, आपने देखा नहीं कीरती बेट सिधार्थ वर्मा, यही है सिधार्थ वर्मा आपस का मैटर्स अलटा लेंगे पहले, इसे गोली मारो देख क्या रहे है सर, मार दो अरे अक्शन लीजे, सर, उड़ा दीजे, उड़ा दीजे, उड़ा दीजे तुम फैसला करने वाले होते कौन होगी, यह मेरा जमाई है यह फैसला मैं करूंगा, मेरी बेटी किरती से यह शादी करेगा किरती इस से प्यार करती है यह मेरा जमाई बनेगा कीरती, तुमने सुना ना? तुमने कहा था मूहरत से पहले तुम्हारे पापा को मुझे जमाई चुना होगा चुनलिया सुना ना ! सुना के नहीं सिद्धू के बापा नोत कीजिये ये फल्टी मारेंगे सर, कीरती से शादी करने वाला, इनका जमाई बनने वाला और आपके जमाई को उस दिन उठाने वाला, मैं हूँ आपके सवालों का जवाब मिल गया ना, बस अब एक छोटा सा पंगा रह गया सर बाबा, ये लॉणना यहां से भागने की फिराक में है सर, सिचुएशन आपके कंट्रोल में है, ट्रिगर पर उंगली आपकी, आपकी गन मुझ पर तनी हुई है, भाग सकता हूँ क्या अपनी बेटी के लिए आप किसी का खून करने वाले हैं, तो आप उससे कितना ब्यार करते होंगे मेरी एक आखरी इच्छा है सर, मुझे अपनी बात कहने के लिए बस दो मिनिट चाहिए मेरा नाम बाबु है, और यह सिधार्त है, मैं भी कीरती को चाहता हूँ, यह भी कीरती को चाहता है यहां तक हमारी स्टोडी एकडम सेम है, इसने कीरती की खातिर नौकरी की, मैंने कुछ नहीं किया यह कीरती के लिए सब कुछ कर सकता है, मैं कुछ नहीं करूँगा और यह तो इतना ग्रेट है कि जब कीरती के पापा ने इसे नौकरी हासिल करने को कहा तो ये पूरे चार साल कीरती से दूर रहा और वापस आया तो पुलीस इंस्पेक्टर बनके, कितना great है sir एकडम great है वो तो है ही वही तो मैं भी कह रहा हूँ sir, great है, एकडम great, Sidhu, तु great है लेकिन sir अगर ये चार साल कीरती से दूर रह सकता है, तो 40 साल भी आराम से रह लेगा मैं तो उसे एक दिन भी दूर नहीं रह पाया, अगले ही दिन जाके college जॉइंग कर लिया, मैं पागल हूँ क्या रे डफ़र है तू बाबू खेरिये सब छोड़िये sir, इसने कीरती के बर्दे पर बड़ा surprise दिया, मैंने कुछ नहीं किया, इसने उसे diamond ring पहनाई, मैंने कोई gift नहीं दिया, ना greeting card, ना एक फूल, मैंने तो wish भी नहीं किया sir तू great है, तू नहीं एकडम great लेकिन sir, कोई लड़का लड़की के लिए gift खरी दे और लड़की उसे देखकर वाव I love you का है, तो वो लड़के से प्यार करती है या उस gift से जिंदगी में कुछ खास दिन होते है, मैं अपनी बेटी को, ऐसे आदमी को क्यों सोक मुझी से वो याद ही नहीं मैं वैसा इनसान नहीं हूँ जो mother's day पर अपनी मां से प्यार करें और बाकी दून उसकी तरफ देखे भी नहीं कीर्थी बस एक बार मेरी बन जाये तो हर दिन उसका birthday होगा, वो 365 दिन मेरे लिए special होगी सिद्धू चार साल पहले शादी करना चाता था, तब इन्होंने शादी नहीं करवाई अब नौकरी है तो सब ठीक है, लेकिन कीर्थी की सिद्धू से शादी हो रही है या उसकी पुलीस की नौकरी से नौकरी से नहीं, सिद्धू से जिसके पास अच्छी नौकरी है से कमा सके मेरी बेटी उस आदमी के साथ खुश रहेगी अपनी बेटी को खुश देखना चाहते हैं या पैसों में तोलकर उसका सौधा करना चाहते हैं अगर जिन्दगी में प्यार हो तो किसी बस में भी खुशी मिल सकती है सर प्यार ना हो तो किसी महंगी से महंगी गाड़ी में भी खुशी नहीं मिलेगी इंसान को जिन्दा रहने के लिए प्यार चाहिए सर लग्जरी नहीं आपको लगता है आपके बेटी तभी खुश रहेगी जब बेशुमार दौलत हो लेकिन अगर ऐसा है तो 25 सालों से मेरे माबाप कैसे खुश है आपके पास तो पैसा है तो आप में और आपकी बीवी में इतनी तूरी क्यों है शादी के 25 साल बाद भी दिल बहलाने के लिए इने टीवी लगाना पड़ता है आप जानते हैं इनके रिष्टे में ऐसा क्या खास है जो आपके पास नहीं है सर प्यार है 15 साल पहले काम पर एक अक्सिदेट में मेरे पापा के पैरों में रॉट डाली गई थी सर उनकी नौकरी चली गई मा ज्यादा पड़ी लिखी नहीं थी फिर भी अपने परिवार को पालने के लिए उन्हें नौकरी की पर इससे पापा का ममी के लिए प्यार चुटकी भर भी कम नहीं हुआ इसकी वज़े जानते हैं सर अगर प्यार पैसे और दौलत पर ठिका होगा तो उसके जाते ही खत्म हो जाएगा पर प्यार रिष्टे में बराओ तो पर्मनेंट है सर दुनिया में सैकड़ो लड़के हैं सर पर कीरती से एक ही लड़का शादी करेगा वो लड़का ऐसा नहीं होना चाहिए जिसे उसके पापा ने चुना हो या जिसके पास नौकरी हो या जो उसे हनीमून पर वेनिस ले जाए वो होना चाहिए जो कीर्थी के दिल में हो कीर्थी के दिल में मैं हूं सर जानता हूं यहां खड़े किसी को मेरी बात समझ में नहीं आ रही Great answer, So Great आपने सुन लिया सरut, अब आप ही फेसला कीजिए कीर्थी को इससे शादी करना चाहिए या फिर मुझसे पैसे कमाए जा सकते हैं लेकिन प्यार नहीं तुम उस लड़की के दिल में बसे हो तुम ही शादी के हकता रहो मेरी बेटी का फैसला तुम दोनों कैसे कर सर बस एक और बात बताईए सर आपके जमाए को उससे शादी करनी चाहिए थे जो उससे प्यार करती है या फिर आपकी बेटी से जो उसके दिल में बिल्कुल नहीं है वाँ, इन्हें भी अपने बातों के जाल में उलजा लिया जब बात अपनी जान पे बनाई तो क्या दिया सिद्धू मेरा जमाई है तो फिर नाटक क्यूं करते हो कि कीरती के खातिर तुम अपनी जान तक दे सकते हो अगर इनके पोचने पर तुम मर्द की तरह कहते कि हाँ मैं ही कीरती का पती हूँ तो मैं तर नाटक क्यूं करते हो कि कीरती के खातिर तुम अपनी जान तक दे सकते हो अगर इनके पोचने पर तुम मर्द की तरह कहते कि हाँ मैं ही कीरती का पती हूँ तो प्यार साबित करने के आजार हो तरीके थे आपने पूछा ही नहीं अपने चान देकर प्यार साबित करने को का तो मैंने कोली चला दी कीरती से शादी करने के आपने यही एक शर्द बताई तो मैंने ट्रिकर दबा दिया मैं उसे अपनी चान से ज्यादा चाहता हूँ पाबो अपना यह को यह आपने आपने अच्छा अपने होस्पिटेल लेंगे जाओ पूरा भाता लेए पाबो कीर्थी, I'll love you नहीं बाबा नहीं, बहुत दम है बाबु में नहीं नहीं कर नहीं, पहले पता लगाओ लड़की को कौन पसंद है उसका भी कोई बाबु निकला ना, तो इस बार उसको नहीं, मुझे गोली लगेगी तुम्हें यकीन था कि पापा मारी शादी के लिए मान जाएंगे उनके बास ऑप्शन है नहीं था, उनकी मेंटल बेटी को संभालने के लिए कोई चाहिए ना मुझे मेंटल कहते हो तो तुम क्या हो उसन गोली क्यो चलाई खुद पर कुछ जाता तो तुम पागल हो, मुच्छड चलाता तो मर जाता मैंना दिमाग चलाया और हाट के एक इंचू परगोली चलाई यह क्या हुआ लाइट को भी जाना था, अब क्या करें यह किसका फोन आरहा है फोन करने को यह ताइम मिला क्या रे पार्टी की तार है? अरे यह को चोड़ी मोड़ी जीत थोड़ी है कल सुमै बात करेंगे ना कल शुम को पीके जीतना चली हो जाना अभी फोन रख हमारी शादी के पाति हाँ मेरे एरिया के लोगों ने मुझे मिलकर एरिया का कॉर्पोरेटर बना दिया क्या? साच? मुच, ये लोकल का चक्कर चला के सिर्फ दो लोगों को फाइदा हुआ है, एक ट्रम्प और दूसरा मैं रात पर बाते करते रहोगे क्या, सुहाग रात को सुहाग दिन में पदलना है हाँ, no problem क्या है राता है बताओ मैं कुछ नहीं करने वाला हूँ क्या, मौन डालूँगी, इस कम्रे से बाहर नहीं चाने दूँगी तुमें, संजे इतना कॉंफिदेंस कहां से आथ हाँ क्योंकि मैं लोकल जो बन गई हूँ हाँ, बचाओ